History की जब बात आती है तो हिस्ट्री अपने डेट्स के कारणों से बड़ा बदनाम है कि सर इसमें ना डेट्स बहुत याद करने पड़ते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना एक इंपॉर्टेंट डेट्स की ही वीडियो बना दें। और सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि भले ही वो वन मार्कर क्वेश्चन हो या आप डेट को अपने आंसर में यूज करना चाहते हो, क्योंकि मैं बहुत बच्चों को रिकमेंड भी करता हूँ कि अगर आप एक अच्छा आंसर लिखते हो ना तो आप उसमें डेट्स भी इंक्लूड कर दिया करो। फॉर एग्जांपल आप नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में लिख रहे हो तो ट्राई टू इनकलकेट डेट कि भाई इसमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कब शुरू हुआ, सितंबर 1920 में, खिलाफत के साथ ये जुड़ता है, कारण क्या था, रौलेट सत्याग्रह का जिक्र करो 1919 के। तो ये सारे डेट्स आप जब यूज करते हो तो आंसर एक इनरिच लगता है, थोड़ा सा हरा भरा लगता है। तो इन सारे डेट्स में सबसे पहली चीज जो आपको समझनी जरूरी है दैट इज कि सारे डेट्स इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। तो इस वीडियो में मैं केवल उन्हीं डेट्स को आपको बताऊंगा that are most important and जिसके एग्जाम में पूछे जाने की संभावनाएं सबसे ज्यादा है। दैट मीन्स अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखते हो you will be able to not only solve the one marker question, इसके अलावा आप क्रूशियल जगहों पे डेट्स को भी यूज कर पाओगे अपने आंसर्स में। So try to watch this video till the end ताकि डेट्स की जो प्रॉब्लम है वो हमेशा के लिए आपकी खत्म हो जाए। So now moving to the laptop screen and starting this video. इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि BladeLearnerK12 is a one shot for humanities. यहाँ पे हमारे पास हिस्ट्री के सारे के सारे वन शॉट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो हम लोग अभी डालने वाले हैं। अगर आप दिसंबर 2022 के बाद देख रहे हो तो सारे वीडियोस डल चुके हैं। पॉलिटिकल साइंस के वन शॉट्स हैं, ज्योग्राफी के वन शॉट्स हैं, साइकोलॉजी के वन शॉट्स हैं, सोशियोलॉजी के वन शॉट्स डाले जा रहे हैं और धीरे धीरे प्रोबेबली इन सारों की जो प्लेलिस्ट है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी, आप चेक कर लो कितने वीडियोस डल चुके हैं, कितने वीडियोस बाकी हैं। And one thing is clear कि चाहे यूट्यूब पे कोई भी कैसा भी पढ़ा रहा हो, सारे लोग अच्छा काम कर रहे हैं, but our explanation is unique, our explanation is basically the best among all. ये हम नहीं कहते, हमारे स्टूडेंट्स कहते हैं। Check the comment boxes. Now getting started with the video. So coming to the laptop screen, here we have chapter wise important dates, class 12 history. And again इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक छोटा सा क्विज हमने आपके लिए रखा है, उसको अटेम्प्ट करने के बाद मिलेगी, because we want you to make efforts even though that is free. And just after you attempt the quiz आपको वो पीडीएफ की लिंक मिल जाती है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। बट हम चाहते हैं कि आप उसे खुद कमाओ, you feel like you have earned that. And apart from this PDF, जो लोग नए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक ड्राइव फोल्डर की लिंक दी हुई है, जहां पे हमारे चाहे वो हिस्ट्री के वन शॉट्स के नोट्स हो, पोल साइंस के वन शॉट्स के नोट्स हो, या किसी भी और सब्जेक्ट के नोट्स हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स हो, सारी चीज़ें जो है वहाँ पे अवेलेबल हैं। Try our notes and you will feel the difference कि जो हमारे नोट्स और बाकियों के नोट्स में डिफरेंस है, चाहे वो पिक्चर्स ऐड करने का हो, हेडिंग्स ऐड करने का हो, वर्ड्स को हाईलाइट करने का हो, unparalleled to any other platform. जी हम नहीं कहते, अगेन हमारे स्टूडेंट्स कहते हैं। Now coming to the फर्स्ट चैप्टर, सबसे पहले तो ये चीज़ समझो कि जो सीबीएसई है ना वो टाइमलाइन से डेट्स नहीं पूछता, बट कुछ कुछ डेट ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो even though they are the part of timeline, but फिर भी आप उसे, जो टाइमलाइन मतलब क्या है, एनसीईआरटी के चैप्टर के एंड में जो टाइमलाइन दी जाती है उसको, उसको हम लोग यहाँ पे टाइमलाइन के वर्ड से रेफर करेंगे। तो सीबीएसई उससे सवाल नहीं पूछता है उस टाइमलाइन से, लेकिन फिर भी वो बड़े इंपॉर्टेंट है। तो कभी-कभी किसी चैप्टर में हमने उसको इंक्लूड कर दिया जस्ट फॉर द सेक कि अगर उससे सवाल नहीं भी आएंगे तो आपका कुछ नुकसान नहीं होना है, क्योंकि these dates are so important कि ये आपसे सीयूईटी में भी पूछे जा सकते हैं। Chapter 1 से अगर हम लोग शुरू करें तो here we have the first date, that is 1875। 1875 is the date when Alexander Cunningham submitted his report on the Harappan seal. 1870s में क्या हुआ था, अलेक्जेंडर कनिंघम के पास हड़प्पा से सील्स पहुंचे। उन्होंने इसे मिस इंटरप्रेट किया कि ये बहुत पुरानी नहीं है, ये कोई नई सिविलाइजेशन की नहीं है, हो सकता है पुरानी हो, बट इनका फोकस जो था ना वो Buddhism and early historic period के आर्कियोलॉजी से ज़्यादा था। 600 बीसी के बाद के पीरियड से उपनिषद वगैरह जो नए शहर उभर के सामने आए, चाहे वो पाटलिपुत्रा हो, राजगीर हो, इनको जानने में इनकी ज़्यादा दिलचस्पी थी। तो ये जो सील्स थे इनका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था, ना तो बुद्धिज्म से वास्ता था, न ही महाजनपद एरा से वास्ता था। तो इन्होंने हड़प्पन सील्स के स्टडी में उतनी कोई रुचि नहीं दिखाई और ये एक बहुत बड़ी गलती मानी जाती है अलेक्जेंडर कनिंघम की कि अगर ये इसमें इंटरेस्टेड होते तो हो सकता है कि जो चीज़ हमें 1924 में पता चली हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में, वो इससे 60-70 साल पहले ही पता चल गई होती। Then we have second date, again this is not directly been mentioned in the chapter, ये डायरेक्टली चैप्टर में मेंशन नहीं है। चैप्टर में क्या दिया हुआ है कि 1920 के शुरुआती सालों में दयाराम सहनी ने हड़प्पा की खुदाई की थी। अब वहां पे डेट क्लियरली मेंशन नहीं, but date is mention in timeline. NCERT में उन्होंने एक रफ आइडिया दे दिया 1920s के शुरुआती सालों में, but this date is so important कि इवन तो ये टाइमलाइन का, बट फिर भी मैंने आपको बता दिया है 1921-22 में दयाराम सहनी हड़प्पा एक्सकेवेट करते हैं। दयाराम सहनी एएसआई के ऑफिशियल थे एंड उन्हें लगा कि ये जो हड़प्पा की सील मिली थी ना अलेक्जेंडर कनिंघम को, ये कहीं ना कहीं किसी एक दूसरे सिविलाइजेशन की तरफ इशारा करते हैं, क्योंकि अलेक्जेंडर कनिंघम को जो सील मिली है उसके बाद बहुत सारी और भी चीज़ें उस इलाकों से निकल रही थी एंड वो चीज़ें यूनिक थी। मतलब अभी तक हमने जितने भी आर्कियोलॉजिकल सर्वेज किए थे 1920s तक, वैसे चीज़ें कहीं नहीं मिली थी। तो दयाराम सहनी में उत्सुकता जागरूक हुई। फिर एक हमारे राखालदास बैनर्जी थे, वो भी बड़े एंथुजियास्ट थे हड़प्पन कल्चर के डिस्कवरी को लेकर। तो फिर इन्होंने डिस्कवर किया मोहनजोदड़ो को। देखो यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, डिस्कवरी का मतलब हम लोग क्या कहते हैं, क्या मोहनजोदड़ो पहले एग्जिस्ट नहीं करता था? मोहनजोदड़ो पहले एग्जिस्ट करता था, हड़प्पा भी पहले एग्जिस्ट करता था, ये सारे नाम उनको पहले से दिए हुए थे। मोहनजोदड़ो हालांकि उस इलाके का नाम तब पड़ा जब ये, आ, जो शहर की खुदाई हुई एंड वो टीला मिला और नीचे से हड्डियां मिल रही थी, तो उन्होंने फिर मुर्दों का टीला नाम से मोहनजोदड़ो सिंधी में नाम रख दिया उस इलाके का।
डिस्कवरी का मतलब होता है कि they identified them as the Harappan site, कि वो जगह वो पहुँचे और उस जगह को आइडेंटिफाई किया कि इस जगह की सिग्निफिकेंस क्या है। आर डी बैनर्जी और दयाराम सहनी, दयाराम सहनी ने हड़प्पा को डिस्कवर किया और आर डी बैनर्जी ने मोहनजोदड़ो को डिस्कवर किया। मतलब वो शहर नहीं बनाया, शहर को पहचाना कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। ये दोनों किसी बहुत पुराने सिविलाइजेशन और सभ्यता का अंश रहे थे। आर डी बैनर्जी भी जाते हैं क्योंकि ये एक्चुअली बी एच यू के प्रोफेसर थे, ये एस आई के ऑफिशियल नहीं थे, बट इनको कहीं से खबर मिली कि जो हड़प्पा में जिस तरीके के आर्टिफैक्ट्स मिल रहे हैं, जिस तरीके के अवशेष मिल रहे हैं, वैसे ही अवशेष मोहनजोदड़ो में भी मिल रहे हैं। तो बाय गॉड्स ग्रेस ये जाते हैं एंड इन्हें वहाँ पे बहुत सफलता मिलती है। He became very successful in that archaeological survey. And उसके बाद मोहनजोदड़ो जो है वो अभी तक का हमारे पास जितने भी हड़प्पन साइट्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा वेल नोन साइट्स में से एक माना जाता है। So kudos to the efforts of R D Banerjee. इसके बाद 1924, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट डेट, अगर इन सारे डेट को मैं इस चैप्टर के इन सारे डेट को इकट्ठे क्लब करूँ तो एक डेट जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है दैट इज 1924। 1924 में क्या होता है, जॉन मार्शल उस जमाने के हमारे थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल। उन्होंने अब देखा आर डी बैनर्जी के भी डिस्कवरीज को देखा, उन्होंने दयाराम सहनी के भी एक्सकवेशनल एविडेंसेस को देखा, मतलब जो भी पुरातत्विक सर्वेक्षण करके उन्हें चीजें प्राप्त हुई थी, और दोनों को मिला के जब फिगर आउट किया तो इन्हें पता चला कि ये कोई महाजनपद का पार्ट नहीं है, ये कोई अर्ली हिस्टोरिक पीरियड का पार्ट नहीं है, वैदिक पीरियड का पार्ट नहीं है, this is the part of. और वैदिक पीरियड तो उस जमाने में क्रेज होता था क्योंकि आर्यन इन्वेजन से जुड़ी हुई चीजें हैं। अच्छा, आर्यन इन्वेजन के बारे में भी मैं आप पे कभी एक वीडियो बनाऊंगा, बहुत सारे इस, इसमें भी कंफ्यूजन है और बहुत अलग-अलग आइडियोलॉजी है। सो होपफुली एक पॉडकास्ट आएगा। By the way, if you have not watched our podcast, तो हम लोग ऐसे ही हिस्ट्री और Pol Science के टॉपिक्स पे अलग-अलग पॉडकास्ट करते रहते हैं। Do check it out, description box में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डाल दिया है। 1924 में जॉन मार्शल डिस्कवरी के बारे में ऑफिशियल अनाउंसमेंट देते हैं कि जो चीज़ें हड़प्पा में मोहनजोदड़ो में मिल रही हैं that is nothing but the part of an ancient civilization, और ये हड़प्पन सिविलाइजेशन है। 1924 में ये चीज़ें क्लियर होगी। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 1944। इस टाइम में क्या हुआ था, रॉबर्ट एरिक मॉर्टिमर व्हीलर हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल बनते हैं। खास बात यह है कि ये जो व्हीलर साहब थे ये स्ट्रैटिग्राफी के इनिशिएशन के लिए बड़े इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। इससे पहले स्ट्रैटिग्राफी एएसआई के मेथोडोलॉजी का पार्ट नहीं थी, बट ये क्रेडिट जो है वो आर एम व्हीलर को ही दिया जाता है। So these are some of the important dates of Chapter 1। अब हम लोग Chapter 2 के कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स को देखते हैं। सबसे पहला 1838 जेम्स प्रिंसेप ने क्या किया था, अशोका की जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी उसको डिसाइफर किया था, और फिर उसी सिलसिले में वो खरोष्ठी लिपि को भी डिसाइफर करेंगे। और यहाँ से फिर हमें मौर्यन एम्पायर के बारे में पता चला, और मौर्यन एम्पायर के साथ साथ बुद्धिज्म की भी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई। इसके अलावा 321 बीसी या 322 बीसी, देखो आपके किताब में एनसीईआरटी में 321 बीसी डेट दिया गया है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मौर्यन एम्पायर का, कि मौर्यन एम्पायर की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा 321 बीसी में हुई थी। कहीं कहीं विकिपीडिया पे या और भी बहुत सारे ऐसे वैल्यूबल सोर्सेज पे 322 बीसी दिखाया गया, तो हो सकता है इन दोनों डेट्स में से कोई भी एक पूछ ले तो आप इसी को ही टिक मारना वन मार्कर में, ठीक है। 320 अगर एमसीक्यू नहीं है तो तो 321 बीसी ही लिखो, क्योंकि एनसीईआरटी में आपके वही दिया गया है। और अगर एमसीक्यू है तो अगर कहीं पे 322 है तो 322 डाल दो, कहीं पे 321 है तो 321 डाल दो, दोनों एक साथ नहीं आएगा because that is very confusing. इसके अलावा द नेक्स्ट डेट इज, ये अशोका के ऋण से संबंधित है। कहीं कहीं पे ये कहा जाता है कि उन्होंने दो सौ बहत्तर बीसी से 231 बीसी तक शासन किया था, कहीं कहीं पे ये कहते हैं कि 261 से 231 बीसी तक शासन किया था। तो आपके एनसीईआरटी में दोनों ही डेट दिए हुए, so remember that in that manner. इसके बाद आता हमारा 375 to 415 C, that is the reign of Chandragupta Vikramaditya, Chandragupta second, जो कि आपके प्रभावती गुप्त के फादर भी माने जाते हैं। तो इनके बारे में भी आपकी किताब में इस चैप्टर में जिक्र है। तो these are some of the important dates, और इसमें भी दो जो सबसे अहम डेट है वो ये दोनों है। 1838 में जेम्स प्रिंसेप ने जो ब्राह्मी लिपि डिसाइफर की थी वो इसका भी जिक्र है। अगर आप पेज में जाके देखोगे सबसे आखिरी पेजेस में तो जेम्स प्रिंसेप ने कब डिसाइफर किया था वो बताया गया। शुरू में कहा गया है कि 1830s में किया था, बट लास्ट में 1838 का क्लियर मेंशन है वहाँ पे। और दूसरा establishment of Mauryan empire. Now coming to the third chapter, इसमें टाइमलाइंस इंपॉर्टेंट है ज़्यादा, पीरियड्स इंपॉर्टेंट है, मतलब इस पीरियड से इस पीरियड तक जो चीज़ें हुई। तो उसमें सबसे पहला आता है क्रिटिकल एडिशन। क्रिटिकल एडिशन किसके नेतृत्व में शुरू किया गया था उसे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। 1919 से लेकर 1966 तक एक क्रिटिकल एडिशन बनाया जाता है महाभारत का, जिसमें अलग-अलग जगहों से पांडुलिपियां एकत्र करके, मैन्युस्क्रिप्ट्स एकत्र करके और फिर एनालाइज किया जाता है कि क्या-क्या इसमें समानताएं हैं, सिमिलैरिटीज हैं और क्या-क्या इसमें से डिफरेंसेस हैं। सो ये पूरा चला था आपका 47 सालों तक। इसके बाद जो सेकंड पीरियड जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है that is the period of compilation of Dharmashastra या धर्मसूत्र। तो ये पीरियड है हमारा 500 बीसी से लेके 600 सीई तक का, ये तकरीबन आपके 1000-1100 सालों तक चला था। इसके बाद 200 बीसी से 200 सी, ये जो 400 सालों का सिलसिला है that is basically marked by the compilation of Manusmriti. इसी दौरान मनुस्मृति कंपाइल किए गए थे और मनुस्मृति धर्मशास्त्र का ही पार्ट है, ये कोई अलग टेक्स्ट नहीं है। इसके बाद 1951 से बावन ये इंपॉर्टेंट है बीबी लाल के हस्तिनापुर के एक्सकेवेशन के लिए, क्योंकि ये चैप्टर महाभारत पे बेस्ड है बहुत हद तक और इसमें हस्तिनापुर के एक्सकेवेशन का भी जिक्र है कि क्या हस्तिनापुर वही शहर है जिसके बारे में महाभारत में जिक्र कराया गया है कि एक ऐसा शहर जो इंद्रलोक से भी, इंद्र के कैपिटल से भी बड़ा और इंद्र के कैपिटल से भी भव्य था। तो बीबी लाल ने जब हस्तिनापुर को एक्सकेवेट किया तो हालांकि बहुत सारी पुरानी चीज़ें मिली ज़रूर हैं, बट ऐसा नहीं कह सकते कि ये उस भव्य शहर का पार्ट रहा होगा। हालांकि बहुत सारी चीज़ें अभी भी फिगर आउट की जानी बाकी है। So these are some of the important dates of chapter third. क्योंकि मैं इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट को ले रहा हूँ तो मैंने ऐसे सारे पीरियड्स को इग्नोर कर दिया है जो इंपॉर्टेंट नहीं है। हालांकि एनसीईआरटी में जिक्र है बट इंपॉर्टेंट नहीं है, और टाइमलाइन की चीज़ों को तो मैं यहाँ पे ले भी नहीं रहा हूँ until unless they are very important. Now coming to the chapter 4। Chapter 4 में जो पहला हमारा इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 1868 टू 1901। ये चूंकि सांची के स्तूप के जो प्रिजर्वर थे, जो पैट्रॉन थे, सुल्तान जहान बेगम की जो प्रेडिसेसर थी शाहजहान बेगम, उनके रन से संबंधित है, तो हो सकता है ये भी पूछ ले। और अगर आपसे पूछे ना तो आप जब शाहजहां बेगम के बारे में लिखना शुरू करो ना, ओके आप ये बताओ, जब मैंने पूछा आपसे एज ए फोर मार्कर या एज ए एट मार्कर कि भाई सांची के स्तूप के प्रिजर्वेशन में ऐसा क्या खास था जो अमरावती के स्तूप में नहीं था, तो आप ऑब्वियसली शाहजहां बेगम का जिक्र तो करोगे ही करोगे। तो जब आप शाहजहां बेगम का जिक्र करना शुरू करो तो उनके साथ ये लगा दो अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ एक। इससे होगा क्या, इससे होगा कुछ नहीं, आपको ना एक इंप्रेशन मिल जाएगा कि सबने शाहजहां बेगम का जिक्र करा होगा, बट किसी ने उनके रन के पीरियड को नहीं बताया होगा। आप अगर पीरियड को बताते हो तो you will be one step ahead. और ये छोटी-छोटी इंप्रेशंस जो है ना वो एग्जामिनर के दिलो दिमाग पर बैठ जाती है, तो वो आपको जहाँ पे नंबर काटने की भी नौबत आती है ना, नंबर नहीं काटते बल्कि दे देते हैं। इसीलिए मैं आंसर राइटिंग कोर्स में और इवन जब आंसर राइटिंग को लेकर बच्चों को समझा रहा हूँ तो, तो मैं कहता हूँ कि आंसर्स तो सभी को पता होंगे, बट तुम्हें ना अपने एग्जामिनर के ऊपर इंप्रेशन छोड़ना है, और ये इंप्रेशन तुम्हें काम आएंगे उन सारे क्वेश्चंस में जिसकी तुम्हें तैयारी नहीं है, जिसमें तुमने पूरे आंसर्स नहीं लिखे, बट एग्जामिनर के दिमाग में ये बैठ चुका है कि भाई तुम्हें सारी चीज़ें आती है, तुमने बहुत डीप में एनसीईआरटी पढ़ा, तो वो वहां पे थोड़ा उन्नीस बीस रहेगा भी तो मैनेज कर देंगे तुम्हारे लिए। This is basically the art of answer writing. By the way, अगर आपने कोर्स में इनरोल नहीं किया अभी तक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखें लिंक, दिसंबर में हम लोग लॉन्च करने वाले हैं, अगर आप दिसंबर के बाद देख रहे हैं do check it out, and अगर आप इनरोल कर सकते हो तो इनरोल करो। उसके बाद second date that we have is 1500 BC to 1000 BC। इस चैप्टर में जिक्र है ऋग्वेद के कंपाइलेशन का। तो कंपाइलेशन जो ऋग्वेद का हुआ है वो इस पीरियड के दौरान हुआ है, इन 500 सालों में। अच्छा, बाकी के तीन वेद, तो बाकी के जो तीन वेद है वो 1000 बीसी से लेके वो 1000 बीसी से लेके 500 बीसी तक कंपाइल किए गए थे, जितने भी बाकी के तीन है, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और इसीलिए इस पूरे अर्ली वैदिक पीरियड को ऋग्वैदिक पीरियड भी कहते हैं। उसके बाद 1854 भी एक इंपॉर्टेंट डेट है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं बट फिर भी मैंने डाल दिया क्योंकि जिक्र है आपके इस चैप्टर में। वॉल्टर इलियट जो थे, जो कमिश्नर थे मद्रास के, वो अमरावती स्तूप को विजिट करने जाते हैं और अमरावती स्तूप को विजिट करने के बाद बहुत सारी चीज़ें उन्होंने वहां से उठा के अपने बंगलों में, अ, इनकलकेट कर दी थी। तो इनको भी एक लूट का माध्यम माना जाता है, इनको भी ब्लेम किया जाता है for the looting of, for the destruction of, deliberate destruction of Amaravati stupa. Now coming to the next date that is 1818। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हालांकि आपके चैप्टर में जिक्र नहीं है कि किसने सांची स्तूप को डिस्कवर किया था। अगर डिस्कवर करना मतलब क्या, बनाना नहीं, सांची स्तूप पहले भी था वहां पे, सांची के अवशेष और उसके रेमिनेंट्स पहले भी वहां पे थे, बट किसी ने जाके वहां पे उसको डिस्कवर किया कि what is this part of, ये किसका पार्ट है, तो ये बुद्धिज्म का पार्ट है। किसने बनाया, तो फलाने सम्राट ने बनाया, और किसने बनाया वो आपको नीचे में कमेंट बॉक्स में बताना है। सांची के स्तूप को डिस्कवर किया था हेनरी टेलर नाम के एक, आ, ब्रिटिश ऑफिशियल ने 1818 में, और फिर वहां से इसको प्रिजर्वेशन, इसके प्रिजर्वेशन का दौर शुरू हुआ, शाहजहां बेगम आगे आती हैं, सुल्तान जहान बेगम आगे आएँगी। फिर आता है एक डेट थर्ड सेंचुरी बीसी का। ये जो पूरा पीरियड था ना, that was marked by the construction of stupa. Ashoka the great ने बहुत अलग अलग जगहों पे स्तूपाज बनाए, पिलर इंस्क्रिप्शंस गढ़वाए और जितने भी इंपॉर्टेंट बौद्धिक धर्मस्थल थे उनको एक तरीके से नया स्वरूप देने की कोशिश की थी। तो सांची उनमें से एक है, सारनाथ उनमें से एक था। सारनाथ स्तूपा हालांकि अशोका ने नहीं बनवाया था, वहां पे उन्होंने पिलर इंस्क्रिप्शन गढ़वाया था। ये जो अभी आप धमेक स्तूप देखते हो ये बाद में सतवाहना रूलर्स ने बनवाया। So these are basically the important dates of chapter 4। और इसमें एक इंपॉर्टेंट डेट जो आप याद रखो 1818, सांची के स्तूप को कब डिस्कवर किया गया था। हेनरी टेलर का भी नाम याद रख लो। अगर आप सांची के स्तूप के बारे में लिखने जा रहे हो अपने आंसर में तो जिक्र कर देना कभी डिस्कवर हुआ। इसी को तो Intro कहता है ना। आपसे पूछा गया कि सांची के स्तूप के प्रिजर्वेशन की पूरी स्टोरी बताओ। अब आपने सांची के स्तूप के बारे में लिखना शुरू किया कि सांची का स्तूप जो 1818 में डिस्कवर हुआ था और यहाँ पे ऐड कर दिया बाय हेनरी टेलर। यकीन मानो बहुत सारे बच्चे जो BladeLearner से नहीं पढ़ते उनको पता भी नहीं कि हेनरी टेलर ने इसको डिस्कवर किया था, because this is not in the chapter. और हम लोग चैप्टर के बाहर से भी चीजें उठा के आपके लिए एक्सप्लेन करते हैं, नॉट बिकॉज कि आपके बर्डन को बढ़ाए बल्कि चैप्टर को इंटरेस्टिंग बनाए। तो हेनरी टेलर ने जब इसे डिस्कवर किया उसके बाद इसके पैट्रोनेज का सिलसिला शुरू होता है। भोपाल के नवाबों ने आगे आके इसको प्रिजर्व करने की कोशिश की and this is why we can see कि सांची का स्तूप एक बहुत बड़ा टूरिस्ट हब बनता है मध्य प्रदेश के लिए और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी पार्ट है। Coming to the next chapter, chapter 5 के जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, सबसे पहला अल बरूनी का जन्म कहाँ पे हुआ था यह बताओ। He was born in Khwarizm 973 AD में। उसके बाद एक डेट है अल बरूनी से रिलेटेड, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, that is 1017 AD. 1017 AD को क्या होता है, अल बरूनी जो कि 973 ईस्वी में पैदा हुए थे वो इतने सालों तक ख्वारिज्म में ही थे और ख्वारिज्म उस जमाने में स्कॉलर्स का गढ़ माना जाता था, वहां से बहुत सारे स्कॉलर्स निकल के आए थे। तो महमूद गजनवी जो हमारे यहाँ भी बहुत बार इन्वेजन कर चुका था वो ख्वारिज्म में अटैक करता है और वहां से अल बरूनी को बंधक बना के अपने यहाँ ले आता है। और ये जितने भी उस जमाने के सुल्तान और राजा हुआ करते थे उनका एक शौक होता था कि हमारे दरबार में बड़े बड़े स्कॉलर्स रहा करें ताकि हमारे दरबार की शान और शौकत बरकरार रहे। इसलिए अल बरूनी को उसने अपने दरबार में एस्ट्रोलॉजर के तौर पे नियुक्त कर दिया और यहाँ से इनका सिलसिला शुरू होता है इंडिया ट्रैवल करने का। ये महमूद गजनवी के इन्वेजन के साथ साथ इंडिया आते गए और इंडिया में फिर अपनी रिसर्चेस की और बाद में किस किताब को लिखा था उसका नाम कमेंट बॉक्स में बता दो। अल बरूनी की किताब का क्या नाम था, what was the name of book of Al Biruni. फिर 1333 that was the date when Ibn Battuta reached India. Ibn Battuta किस कंट्री से थे, क्या आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो which country Ibn Battuta belong to. So now Ibn Battuta India आते हैं और फिर इब्न बतूता को जुडिशरी के पोस्ट पे काजी बनाया जाता है दिल्ली का। उसके बाद उन्हें इन्वॉय के तौर पे चाइना भी भेजते हैं मोहम्मद बिन तुगलक 1342 में, because Muhammad bin Tughlaq has so much trust on Ibn Battuta कि वो जितने भी बड़े काम होते थे इब्न बतूता से ही कराता था। इब्न बतूता के एक्सपीरियंस ने इस कदर उसे इंप्रेस किया था। फिर 1354 में अल्टीमेटली इब्न बतूता वापस चले जाते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट है कि कब ये घर वापस पहुँचे। 1333 में ये इंडिया पहुँचे थे, उससे पहले ही अपनी यात्रा बहुत पहले शुरू कर दी थी, क्योंकि इंडिया तो ये बहुत बाद में पहुँचे। पहले इन्होंने पूरा नॉर्थ अफ्रीका कवर किया, फिर वो जो आपका ईस्ट वेस्ट एशिया का पोर्शन जिसमें लेबनान, इसराइल वगैरह था उसको कवर किया, फिर मिडिल ईस्ट में आते हैं, फिर आपके ईरान अफगानिस्तान होते हुए तब इंडिया आते हैं, फिर चाइना जाते हैं एंड देन वापस घर जाते हैं। तो इन 1354 ही रीच्ड होम। और एक पीरियड है 1656 से लेके 1668 का। इस दौरान आपके फ्रांसिस बर्नियर साहब वो इंडिया में थे, फिजिशियन बन के भी थे कुछ दिनों तक, फिर किसी और के यहाँ काम करता, बट इनका स्टे 12 सालों का इंडिया में ये पीरियड के दौरान था 1656 से लेके 1668 तक। और इस चैप्टर में इन इंपॉर्टेंट डेट्स में भी जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट्स है दीज आर 1656 से 1668 का बर्नियर का स्टे, फिर 1333 का डेट और 973 एडी का डेट जो कि अल बरूनी कब जन्मे थे। So these three dates are very important, इन सब में भी इंपॉर्टेंट, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट्स। उसके बाद अगर हम आ जाए Chapter 6 में, Chapter 6 में सबसे पहला है नाइन, नाइन फोर्टी फाइव एडी। इसमें क्या हुआ था, एक रूलर थे परांतका फर्स्ट, उन्होंने तीन नायनार संत थे, उनका भी नाम आप बताएं और ये भी आप बताएं कि परांतक किस राजवंश से बिलोंग करते थे। तो परं-, परांतक ने क्या किया था, तीन नायनार संतों के मेटल इमेजेस बनाए थे और मेटल इमेजेस बनवा के उनको पूरी तरीके से स्थापित करवाया मंदिर में, शिव के मंदिर में, क्योंकि नायनार जो थे वो शिव के भक्त हुआ करते थे। तो परांतक वन किस राजवंश से थे, किस साम्राज्य से थे, वो भी आपको बताना है। इसके अलावा आपको ये भी बताना है कि उन्होंने जिन तीन संतों की मूर्ति बनाई थी वो संत कौन थे, नाम क्या था उनका। These were one of the most popular Nayanar sant, जिनका नाम आपके एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 711 एडी। इसमें आपने मोहम्मद बिन कासिम के बारे में सुना होगा, वो कॉन्क्वेस्ट करता है सिंध का और फिर ये जो सिंध है उसका इस्लामाइजेशन हुआ। उसके बाद एक डेट है 1235। ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि आगे जब हम लोग इस्लाम के स्प्रेड की बात करते हैं तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और उनके दरगाह का बहुत इंपॉर्टेंस है। तो डेथ जो हुई है मोइनुद्दीन चिश्ती की वो 1235 में हुई और मोइनुद्दीन चिश्ती के बाद इस पूरे चिश्ती सिलसिला में जो सबसे फेमस संत हुए थे दैट वाज निज़ामुद्दीन औलिया। तो इनकी जो डेथ है वो 1325 में हुई। तो ये जो दो इम्पोर्टेंट आपके चिश्ती सिलसिला के संत हैं जो सूफी हैं, इनके डेथ के डेट को, ईयर को आपको याद रखना इसलिए ज़रूरी है because their tomb is one of the most visited holy places in India. एक निज़ामुद्दीन औलिया के दरगाह जो दिल्ली में है और एक, अ, मोइनुद्दीन चिश्ती ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह जो आपके अजमेर में है। फिर 1568 एक इंपॉर्टेंट डेट है क्योंकि इस दिन, अ, ये जो गरीब नवाज की दरगाह है इस पर लंगर लगता था, तो इस दरगाह पे बराबर अकबर जाया करते थे। कहा जाता है कि 14 बार वो गया था और कभी-कभी तो साल में 2-3 बार जाया करते थे। तो अकबर ने देखा कि लंगर में बहुत सारे लोग खाना खाने आते हैं और बर्तन चूंकि छोटा-छोटा तो दिक्कत होती है, तो इन्होंने बहुत बड़ा देख दिया था।
मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह के लंगर के लिए, जो कि अभी तक अकबर के देग के नाम से पॉपुलर है। और उसमें आप देखेंगे कि खाना बनता है, उसमें लोग, चूँकि देग बहुत डीप है, कुएं इतना बड़ा है, उसमें लोग पैरों में पन्नी बांध के, चूँकि खाना ख़राब ना हो जाए और अपवित्र ना हो जाए, पन्नी बांध के नीचे जाते हैं और उसमें बड़ी बड़ी वो उनकी वो होते हैं ना निकालने वाले, वो वो निकाल निकाल के वो फिर खाना परोसते हैं। So Akbar offered a deg to the tomb of Khwaja Moinuddin Chishti in 1568. Coming to the next chapter, ये चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है डेट्स के हवाले से भी, और, और अगर आप आंसर राइटिंग में इस चैप्टर के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, इस चैप्टर के क्वेश्चन को आंसर कर रहे हो, तो फिर आप अगर उन डेट्स को अपने आंसर में लिखोगे ना, जैसे आप तुलुव डायनेस्टी की बात आपने की, आपने कृष्णदेव राय की बात की, तो आप ये साथ में लिख दो कि कृष्णदेव राय का शासन कब से कब तक रहा था। तुलुव डायनेस्टी की बात की तो तुलुव डायनेस्टी कब से कब तक एग्जिस्ट करती है, सुलभ डायनेस्टी कब से कब तक एग्जिस्ट करती है। तो ये सारी चीज़ें जब आप लिखते हो ना तो एक इंपैक्ट पड़ता है एग्जामिनर की नज़र में, एक इंप्रेशन पड़ता है। सबसे पहला important date that is 1336 establishment of Vijayanagar empire. किसने एस्टैब्लिश किया था आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। उसके बाद भी हैव 1336 से लेके 1485 तक जो पहला राजवंश था दैट वाज संगम डायनेस्टी, उसका शासन चला। उसके बाद 1485 से लेके 1503 तक आपके सुलभ डायनेस्टी का शासन चला। ये आपके डायरेक्टली वन मार्कर के तौर पर नहीं पूछे जा सकते कि सुलभ डायनेस्टी का शासन कब तक, कब से कब तक चला था, बट हाँ आंसर में आप इसे यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने लिखना शुरू किया विजयनगर अंपायर के अलग अलग डायनेस्टीज के बारे में, एक्सप्लेन करो, तो आप बताओगे कि इसमें संगम डायनेस्टी थी, तो आप इसमें ड्यूरेशन लिख दो कब से कब तक इन्होंने रूल किया था, 1336 से 1485 तक। फिर उसके बाद आप सुलभ डायनेस्टी के बारे में बताओगे तो उसमें आप बता दो 1485 से लेकर 1503 तक इन्होंने शासन किया था। फिर आप तुलुव डायनेस्टी के बारे में बताओगे तो उसमें आप बता दो कि 1503 से लेकर 1542 तक इन्होंने शासन किया। उसके बाद 1509 से 1529 तक, ये अरविडू डायनेस्टी का शासनकाल नहीं है, ये तुलुव डायनेस्टी के ही रूलर थे कृष्णदेव राय, उनका शासनकाल है। क्योंकि अरविडू डायनेस्टी के शासनकाल के बारे में आपके चैप्टर में बताया नहीं गया तो मैंने फिर इसमें जिक्र भी नहीं किया। इसके अलावा 1565 एक सबसे इंपॉर्टेंट डेट, देखो दो सबसे इंपॉर्टेंट डेट जो इस चैप्टर के हैं वो है 1336 और ये 1565, क्योंकि बाकी तो चार आपके ड्यूरेशंस हैं जिनका इस्तेमाल आप आंसर में करोगे, बहुत कम चांसेस है कि वन मार्कर के तौर पे आपसे ये पूछा जाए कि तुलुव डायनेस्टी का शासनकाल कब से कब तक था, कृष्णदेव राय का शासनकाल कब से कब तक था। बट ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इसलिए because you can use them, you can use these periods और these durations in your answers. 1565 important इसलिए बिकॉज इस साल हुआ था बैटल ऑफ तालीकोटा, जिसे बैटल ऑफ राक्षसी तांगड़ी भी कहते हैं, और इसके बाद विजयनगर एम्पायर ताश के पत्तों की तरह बिखर जाता है। उसके बाद 1976 बिकॉज आज का जो विजयनगर है वो हम्पी के नाम से जाना जाता है, और जब कॉलिन मैकेंजी ने इसका चार्ट बनाया और बाद में फिर फोटोग्राफर्स आते हैं, आर्कियोलॉजिस्ट आते हैं, हिस्टोरियंस आते हैं, और उन्होंने बताया कि ये हम्पी विजयनगर अंपायर का पार्ट थी, एक बहुत बड़े साम्राज्य का, एक बहुत सुनहरे इतिहास का। तो फिर 1976 में भारत सरकार द्वारा हम्पी को साइट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का भी दर्जा दिया गया। साइट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा तो 1976 में नहीं दिया गया, बट आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पे कब सेलेक्ट किया गया था, किस साल में। इसका जिक्र आपके चैप्टर में नहीं है बट आपके टाइमलाइन में है, तो as an aspirant of CUET वो भी याद रखना ज़रूरी है। मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं वो। उसके बाद वी हैव Chapter 8। इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट्स है नहीं, बट फिर भी मैंने जो भी कुछ इंपॉर्टेंट लगा वो इंक्लूड कर दिया। फॉर एग्जाम्पल ये पूरा चैप्टर आपके मुगल एम्पायर पे बेस्ड है और मुगल एम्पायर को लेके एक Chapter 9 हुआ करता था, बट वो तो ख़त्म कर दिया है सीबीएसई ने, तो हो सकता है आपसे मुगल एम्पायर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डेट पूछ ले। तो सबसे पहला है 1526, इसमें बैटल ऑफ पानीपत भी हुआ और इसी साल इस्टेब्लिशमेंट भी, नींव भी रखी गई किसकी, मुगल एम्पायर की। इसके बाद तीन रूलर्स का शासनकाल बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसका जिक्र इस आपके चैप्टर में भी है। मैप दिया गया है जिसमें बाबर के टेरिटरीज को, फिर अकबर के टेरिटरीज को एंड औरंगजेब के टेरिटरीज को भी दिखाया गया। सो एक आपका शासनकाल आप याद रखो बाबर का 1526 से 30 तक का। बाबर के डेथ के पीछे भी बहुत एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। बाबर ने एक सौदा किया था खुदा से कि आप मेरे बेटे की जान बख्श दो और मेरी ले लो, और ये कबूल हुआ। फिर हुमायूं की जान बच जाती है एंड बाबर की डेथ हो जाती है। ये तो ये इंटरेस्टिंग, वो ये, ये स्टोरी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। किसी दिन मैं बात भी करूंगा मुगल एम्पायर के अंदर के कहानियों के बारे में, जो बहुत कम लोगों को पता है। इसके बाद शासनकाल आता है हमारे अकबर का, इंपॉर्टेंट शासनकाल वैसे तो हुमायूं और शेरशाह सूरी है बीच में, 1556 से लेके 1605 reign of Akbar and 1658 to 1707 reign of Aurangzeb. इन तीनों का शासनकाल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हो सकता है आपसे सीयूईटी में भी पूछ ले, उसके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है। और इस चैप्टर में जब आप जिक्र करो, अ, लैंड रेवेन्यू सिस्टम का तो उसमें अकबर का जिक्र आएगा, लैंड मेजरमेंट सिस्टम का तो उसमें औरंगजेब का जिक्र आएगा। तो जब भी आप जिक्र करो औरंगजेब का तो उसमें उसके ड्यूरेशन को लिख दो 1658 टू 1707, ठीक है। जब भी आप जिक्र करो अकबर का तो उसके आगे ड्यूरेशन लिख दो 1556 टू 1605। तो इससे क्या होगा, एक अलग इंप्रेशन पड़ेगा। अगेन इंप्रेशन काउंट्स, इसका फर्क पड़ता है, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। Now coming to the next chapter, that is Chapter 10। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 1793 परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम, क्योंकि बंगाल की पूरी कहानी ही बेस्ड है जमींदारी प्रथा पे। 1793 के परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम, जिसे स्थायी बंदोबस्त भी कहते हैं और जमींदारी प्रथा भी कहते हैं। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 1830। इसमें क्या हुआ था कि जो फिफ्थ रिपोर्ट है वो पब्लिश हुआ और इसी साल फिफ्थ रिपोर्ट में चूंकि ईस्ट इंडिया कंपनी की इतनी क्रिटिसिज्म करी जाती है कि इसकी मोनोपोली इंडिया से छीन ली गई थी, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट है। फिर इसके बाद एक इंपॉर्टेंट डेट है दामिनी कोक का बनना संथालों के लिए 1832 में, और संथालों का रिवोल्ट भी एक बहुत अहम डेट है, 1855 से 56 तक चला था। तो these five are one of the most important dates of this chapter. इसमें भी ये डेट सबसे इंपॉर्टेंट है 1793, क्योंकि बंगाल की जमींदारी सिस्टम से क्वेश्चन आना ही आना है, एक ना एक लॉन्ग आंसर क्वेश्चन या शॉर्ट आंसर क्वेश्चन तो होगा ही होगा। उसमें आप परमानेंट सेटलमेंट का जिक्र करोगे तो उसमें आप इस डेट का जिक्र जरूर कर देना, because mentioning the dates in your answer basically ये आप, आपके आंसर को यूनिक बनाते हैं, बहुत खास बनाते हैं।
Coming to the next chapter, that is chapter 11, rebels and Raj. इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट्स है नहीं। 10 मई अठारह सौ सत्तावन इसमें सिपॉय म्यूटनी ब्रोकआउट होती है मेरठ से, जो कि अल्टीमेटली रिवोल्ट का पार्ट बन जाएगी, जो कि अल्टीमेटली हमारे लिए फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बनेगा। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट डेट है जो कि आपके चैप्टर में भी बताया गया है कि किस तरीके से जो अंग्रेज़ों ने यहाँ के सामाजिक तंत्र के साथ खिलवाड़ किया था, छेड़छाड़ की थी, इसने भी भड़का दिया था यहाँ के लोगों को। उसमें सती प्रथा का एबॉलिशन भी एक आता है, तो सती प्रथा के एबॉलिशन की भी बात आपके इस चैप्टर में करी गई है। सो दैट इज वाई 1829 भी इंपॉर्टेंट डेट बन जाता। फिर 1801, क्योंकि अवध के एनेक्सेशन से जुड़ा हुआ मैटर भी इस चैप्टर में है और अवध में ही ये रिवोल्ट सबसे ज़्यादा इंटेंस था बिकॉज इसके रूलर को इन्होंने एग्जाइल में डाल दिया था एंड पूरी की पूरी टेरिटरीज को एनेक्स कर लिया था। तो ये इसलिए हो पाया बिकॉज अवध के रूलर्स ने 1801 में सब्सिडी अलायंस साइन किया था अंग्रेजों के साथ, और फाइनली इसी सब्सिडी अलायंस का फ़ायदा उठाते उठाते 1856 में अंग्रेज़ों ने नवाब वाजिद अली शाह को हटा दिया और अवध को एनेक्स कर लिया, अपने में मिला लिया। So these are one of the important, ये इसमें मैं कहूँगा कि सबसे इंपॉर्टेंट डेट है 1856 एनेक्सेशन ऑफ अवध, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रीज़न था अवध के इस पूरे रिवोल्ट में। अवध, अवध में रिवोल्ट सबसे ज़्यादा इंटेंस था और चूंकि अवध में ही बहुत दिनों तक अंग्रेज़ों को संघर्ष करना पड़ा, इसीलिए रिवोल्ट इतने लंबे समय तक चल भी पाया। सो अवध का एनेक्सेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस रिवोल्ट के सक्सेस का, जितनी भी सक्सेस हमें मिली इस रिवोल्ट में और इस फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में। अब Chapter 13 आते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट इसी चैप्टर में है और सारे डेट्स अपने में इंपॉर्टेंट ही है। जैसे अगर हम लोग बात करें 1916 की, तो महात्मा गांधी का जो कैरेक्टर था वो पहली बार 1916 के बीएचयू के इनॉग्रेशन में ही दिखा था, जब इन्होंने बात की थी मास नेशनलिज्म की, तो ये इनॉग्रेशन ऑफ बीएचयू भी इंपॉर्टेंट है। फिर इनका 1905 और 1907 का स्वदेशी मूवमेंट, जो कि हमारे one of the earliest movement में से एक माना जाता है। और फिर 1917 चंपारण सत्याग्रह, यहाँ से गांधी जी के सत्याग्रह की शुरुआत हुई। उसके बाद अहमदाबाद में स्ट्राइक होता है और उसी साल 1918 में आपका खेड़ा सत्याग्रह भी हुआ था। तो 1918 में अहमदाबाद मिल स्ट्राइक भी हुआ है और खेड़ा सत्याग्रह भी हुआ है। खेड़ा सत्याग्रह ना अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के कुछ ही दिनों बाद हुआ था, ठीक है। और बाद में इंडिविजुअली गांधी जी दोनों से एसोसिएटेड होते हैं। खेड़ा सत्याग्रह में भी किसान पहले आंदोलन कर रहे थे, गांधी जी जुड़े और उसे सत्याग्रह का रूप दिया। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में भी वर्कर्स पहले से ही स्ट्राइक पे थे कि हमारे कंडीशंस को आप इंप्रूव करें, हमारी सैलरी इंप्रूव करें, और बाद में फिर गांधी जी इसके साथ जुड़ते हैं और अपना सपोर्ट देते हैं और ये सत्याग्रह में तब्दील होता है। फिर 1919 का रॉलेट एक्ट इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके अगेंस्ट भी रॉलेट सत्याग्रह लॉन्च करेंगे। फिर रॉलेट सत्याग्रह के साथ एक और डेट इंपॉर्टेंट है और इसी साल 1919 में ही रॉलेट सत्याग्रह भी होता है और इसका खात्मा हुआ 13 अप्रैल 1919 के जालियांवाला बाग मैसेकर के साथ। तो ये डेट भी इंपॉर्टेंट है और कोशिश करो कि ये जो डेट है ना इसको आप तारीख के साथ लिखो। तो इसी रॉलेट एक्ट का खात्मा हुआ था हमारे जालियांवाला बाग मैसेकर के साथ। तो This date is also very important. And Jallianwala Bagh massacre और ऐसी इंसिडेंट्स, ऐसी घटनाएं हैं जिनको आप ना तारीख के साथ लिखना, जैसे 1919 मत लिखना, 13 अप्रैल 1919 लिखना, इससे ना बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा कि अच्छा इससे तारीख भी पता है, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इवेंट्स में से एक है। उसके बाद हमारा 1919 से 20 तक खिलाफत मूवमेंट चला, जिसको बाद में गांधी जी ने कहा कि जब मैं 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च करूंगा तो आप इसी में इसे मिला लेना। सो खिलाफत मूवमेंट इंडिपेंडेंट तौर पे एक साल चला, उसके बाद नॉन कॉपरेशन चलता है कुछ दिनों तक, लेकिन नॉन कॉपरेशन के रिवोकेशन के बाद भी खिलाफत चलता रहा। फरवरी 1922 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया गया था, उसके बाद भी खिलाफत हालांकि जारी रहा था। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत हुई थी सितंबर 1920 में, launch of non cooperation movement, और इसे रिवोक कर लिया गया था फरवरी 1922 में because of Chaura Chauri incident. Chauri Chaura गांव में वायलेंस होती है और रिवोकेशन भी इसी वायलेंस के साथ हो रहा था, मतलब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट खत्म, टाटा बाय बाय। इसके बाद भी आप 1928, जिसमें दो इवेंट हुए इंपॉर्टेंट, दोनों में गांधी जी प्रत्यक्ष तौर पर नहीं जुड़े थे, बट इन्होंने बैक सपोर्ट दी थी, एक साइमन कमीशन और दूसरा बारडोली सत्याग्रह। फिर 1922 में बारडोली सत्याग्रह भी हुआ था। 1929 का दिसंबर वो समय था जब कांग्रेस की जो लीडरशिप थी वो अब यूथ के कमान में जा रही थी, वो अब यंग ब्लड के कमान में जा रही थी। सुभाष चंद्र बोस आगे आ रहे थे, जवाहरलाल नेहरू आ रहे थे आगे, राजेंद्र प्रसाद आ रहे थे, सरदार पटेल आ रहे थे। और इसी दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात की गई थी पहली बार कि हमें कोई डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, we just want the complete independence. This is why this Lahore session of Congress is very important. फिर लाहौर सेशन ऑफ कांग्रेस दिसंबर 1929 के बाद we have another important date that is 12 March 1930। इस दिन सॉल्ट सत्याग्रह की शुरुआत हुई, साबरमती आश्रम से डांडी यात्रा की शुरुआत होती है और फाइनली जो सॉल्ट सत्याग्रह है वो सविनय अवज्ञा आंदोलन में बदला 5 अप्रैल 1930 को, जब नमक कानून तोड़ा जाता है डांडी के तट पे, and throughout the country civil disobedience movement broke out. इसके बाद जो इंपॉर्टेंट डेट है दैट इज 1931, जिसमें गांधी इरविन पैक्ट होता है और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वापस ले लिया जाता है। इसके बाद we have another important date that is 1940, इसमें मुस्लिम लीग ने लाहौर रेजोल्यूशन पास किया था, जिसमें इन्होंने एक तरीके से कहें तो मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट्स की स्थापना की बात की थी, ऑटोनॉमी कुछ थे। पाकिस्तान की बात ऑफिशियली नहीं कही गई थी, बट चूंकि ये पाकिस्तान की नींव की तरह ही था कि जितने भी मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट है उसमें ऑटोनॉमी दी जाए, उन्हें ऑटोनॉमस बनाया जाए, ओके, उन्हें पूरी तरीके से केंद्र के अंतर्गत नहीं रखा जाए। तो इस लाहौर रेजोल्यूशन को पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी कहा जाता है। हालांकि ये मिसकंसेप्शन आप दूर रखो इसमें कि लाहौर रेजोल्यूशन में एक सेपरेट नेशन की बात नहीं कही गई थी, क्योंकि सेपरेट नेशन का कॉन्सेप्ट तो तब तक बहुत वाहियात लगता था सबको कि how can that be possible कि एक सेपरेट नेशन ही बना ले हम अभी के नेशन से। वो तो धीरे धीरे कम्युनल वॉलेंस इतने बढ़े, और इसके लिए आप चैप्टर 14 को पढ़ो, उसके भी वन शॉट हमने बनाए हैं और पूरी की पूरी हिस्ट्री की प्लेलिस्ट का चूंकि लिंक डाला हुआ है तो आप उसको पढ़ के अच्छे से समझ सकते हो कि कैसे लाहौर रेजोल्यूशन 1940 में कोई सोच भी नहीं सकता था कि एक अलग देश बन भी पाएगा। Nobody was thinking. Even Mohammad Ali Jinnah वो भी एक सेप्टिक थे, बहुत हद तक सेप्टिक नहीं कह लो तो वो बहुत हद तक इसको व्यंग्य के तौर पे लेते हैं कि ये तो बच्चों वाली बात है, this is not going to happen, और ये होता है।
Now we have 1942, इसमें क्रिप्स मिशन भेजा जाता है ताकि कांग्रेस जो है वो कोऑपरेट करे अंग्रेज़ों के साथ during second world war. Cripps mission में बात नहीं बनती है तो अगस्त 1942 को ऑफिशियली भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया जाता है। एंड 1946 में कैबिनेट मिशन भेजा गया ताकि भारत के लोग संविधान बना सकें एंड इनको आज़ाद किया जाए। फिर ऑफिशियली 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिलती है पार्टीशन के कॉस्ट पे। एंड ये जो चैप्टर है चूंकि महात्मा गांधी पे शुरू होता है तो हम लोग ख़त्म भी महात्मा गांधी पे ही करेंगे। 1948 में महात्मा गांधी की डेथ होती है बिकॉज ऑफ असैसिनेशन। इनको गोली मार दी जाती है 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा। Chapter 15, Chapter 15 में ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है नहीं तो कुछ ही चार पांच है तो उनको देख लेता है। सबसे पहला दिसंबर 1946 संविधान सभा का गठन, फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। कोई अलग से इलेक्शन नहीं हुआ था, ऑलरेडी जो इलेक्शन हुआ था प्रोविंशियल इलेक्शन, उन्हीं से जो है लोग उम्मीदवार सेलेक्ट कर लिए गए थे। उसके बाद 13 दिसंबर 1946, अगेन ये तारीख भी आप याद रखो और जब भी कभी लिखना तो तारीख के साथ लिखना। 13 दिसंबर 1946 जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पेश किया कि भाई हमारा संविधान होना कैसा चाहिए, क्या क्या होगा वो बाद में डिस्कस करेंगे डिबेट्स के थ्रू, डिस्कशन के थ्रू, लेकिन ये कैसा होना चाहिए, the outline, the vision of constitution, ये जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के तहत पेश करने की कोशिश की थी। बाद में से पारित तो बहुत दिनों बाद हालांकि किया गया। तो 13 दिसंबर 1940 को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पारित नहीं हुआ था, पारित तो बाद में होगा, पेश हुआ था उस दिन। उसके बाद भी आप दिसंबर उन्नीस सौ उनचास जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बन के तैयार था और अब इसे साइन किया जाता है। बना तो ये 26 नवंबर 1949 को बन के तैयार हो गया। और दिसंबर 1949 में जितने भी संविधान सभा के अध्यक्ष थे, शायद दो सौ नवासी अध्यक्षों ने इस पर सिग्नेचर किए थे। इसके बाद भी आप 26 जनवरी 1950 जिस दिन ये संविधान जो है वो इनएक्ट कर दिया था। अब आप मुझे ये चीज़ बताओ कि जब हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन के तैयार हो गया था तो फिर क्यों इसे 26 जनवरी 1950 को इनएक्ट किया गया, लागू किया गया? उसी दिन कर देते या दिसंबर में कर देते, दो महीने रुकने की क्या आवश्यकता थी? So this date was important because of enactment of constitution. And ये जो जवाब है वो आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। और उससे भी पहले जितने भी वन लाइनर और जितने भी एमसीक्यूज मैंने पूछे हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने पूछे हैं, उसके भी जवाब मैं उम्मीद करता हूँ आपने कमेंट बॉक्स में दिया होगा। मैं बेसिकली आपसे इसलिए पूछता हूँ ताकि आप एक मोनोटोनस वे में लेक्चर ना देखो, आप थोड़ा सा दिमाग भी लगाओ। ऐसा नहीं कि लेक्चर को आप मूवी की तरह देख रहे हो, आप दिमाग लगाओ, जो चीज़ मैंने पूछी है उसके बारे में रिसर्च करो, पता करो, फिर कमेंट बॉक्स में बताओ। और इसके बदले में हम पूरी कोशिश करते हैं आपको अप्रिशिएट करने की। And again BladeLearner is trying to become the largest humanities platform. आप सब के सपोर्ट की ज़रूरत है बिकॉज वी हैव रियलाइज कि आप सारे लोग वीडियोस देखते हो, लाइक करते हो, but you do not subscribe. तो ये मुझे अभी तक समझ नहीं आया कि क्यों लोग ऐसा कर रहा है, because we have every type of content. हम लोग वर्ड शॉर्ट्स डाल चुके हैं, हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल रहे हैं, हम लोग सोर्सेज पे क्वेश्चन डाल, मतलब जितनी भी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं। So it is now your responsibility कि आप गिव बैक करें with the subscriber count. Thank you for watching, and if you find the video good, if you find the video worth sharing, then please share this video to your friends. And yes, make sure you yourself hit the subscribe button. आप खुद भी सब्सक्राइब करो इस चैनल। Thank you.